हेलो गाइज, स्वागत है आपका एक और जबरदस्त सेशन के अंदर। आज ना मैं उन लोगों को अवेयर करना चाहता हूं, उन लोगों को एक ऐसी डीप स्ट्रैटेजी बताना चाहता हूं जो कि Affiliate Marketing में अपना करियर लॉन्ग टर्म के लिए सेट करना चाहते हैं। करना चाहते हो? अगर चाहते हो ना जल्दी से कमेंट में बताओ, मैं आपको एफिलिएट मार्केटर बना के छोड़ूंगा। और Affiliate Marketing भी वो वाला नहीं जो कि आप यूट्यूब में ये छोटे मोटे टेक्निक सीखते रहते हो, इसको क्लिक करवाओ, टेलीग्राम ज्वाइन कर लो ग्रुप, फेसबुक ग्रुप ज्वाइन कर लो, वहां पर लिंक पोस्ट करते रहो। नहीं नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं। वो Affiliate Marketing सिखाऊंगा जो कि इस दुनिया के बड़े एफिलिएट मार्केटर्स करते हैं। जब ये बड़े बड़े इवेंट होते हैं, जिस इवेंट का टिकट का कॉस्ट ही थाउजेंड डॉलर्स का होता है, वहां पर जो एफिलिएट मार्केटर्स आते हैं वो किन स्ट्रैटेजी का इंप्लीमेंट करते हैं, मतलब तब जाके उनको इतने बड़े बड़े लेवल पे you know affiliate marketing करके अर्न करने का मौका मिलता है। वो टेक्निक आज मैं आपको इस सेशन के अंदर सिखाने वाला हूं। तो इसके अंदर तो मान के चलो कि आप कई हजारों रुपए का कोर्स बाय करके जो Affiliate Marketing सीखते हो वो आज आप as a you know free में एक लाइक के अगेंस्ट ही सीख जाओगे। बस लाइक कर दो, बस वही मेरे लिए गुरु दक्षिणा होगी आपकी तरफ से। नाउ अब जल्दी से आते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे और मैं ये सारी चीजें आपको रियल प्रैक्टिकल टाइम पे सिखाने की कोशिश कर रहा हूं। देखो, अगर आपको एक एफिलिएट मार्केटर बनना है तो इस दुनिया की सबसे बेस्ट Affiliate Marketing स्ट्रेटेजी कौन सी रहेगी, लेट मी एक्सप्लेन। तो आज हम बात करेंगे स्ट्रैटेजी। देखो क्या होता है जब हम कोई भी बिजनेस स्टार्ट करते हैं, बिजनेस का मेन गोल क्या होता है? रेवेन्यू, प्रॉफिट, यही होता है। तो हम जब किसी भी बिजनेस को स्टार्ट करते हैं तो उसमें स्ट्रैटेजी लगा के काम करते हैं। अगर हम स्ट्रैटेजी नहीं लगाएंगे तो क्या होगा कि आप कभी भी अच्छा खासा प्रॉफिट या रेवेन्यू जनरेट नहीं कर पाओगे। तो affiliate marketing is also what? It's a business. Of course it's a business. इस दुनिया में जो लोग इसको कर रहे हैं वो इसको बिजनेस मान के कर रहे हैं, ना कि एक साइड हसल, मतलब हो जाए तो हो जाए, नहीं हो तो चलेगा, नहीं, ऐसा नहीं है। वो इसको प्योर बिजनेस मान रहे हैं। और जब हम किसी चीज को बिजनेस मान के करते हैं ना गाइस, उस पर प्रॉपर स्ट्रैटेजी को इंप्लीमेंट करते हैं। तो आज मैं आपको सिखाऊंगा एक ऐसी स्ट्रैटेजी जो कि इस दुनिया का ऑलमोस्ट हर एफिलिएट मार्केटर यूज करता है और उसी स्ट्रैटेजी की वजह से उसका एफिलिएट जो रेवेन्यू है वो बन पाता है। चलो अब मैं जल्दी से बता देता हूं, वो स्ट्रैटेजी है प्रेक, पी आर ई सी, जो कि इस दुनिया में हर एफिलिएट मार्केटर को रेवेन्यू जनरेट करने में हेल्प करती है। अब ये प्रेक का काम क्या होता है और ये करता कैसे है, जल्दी से मैं आपको बता देता हूं। प्रेक मतलब है सबसे पहले pick, reach, educate and then convert. Guys ये है प्रेक का मेन जो फंडामेंटल है, जो आपको सीखना है, समझना है आज इस पर्टिकुलर कोर्स के अंदर। और आप देखना कि अगर आप इसको करना स्टार्ट करोगे तो आप देर सवेर सीख जाओगे। ये ओवरनाइट काम नहीं है गाइस। इस दुनिया में जितने भी सक्सेसफुल एफिलिएट मार्केटर हैं जिनका लाखों डॉलर में रेवेन्यू जनरेट होता है, कोई एक दो या दस बीस डॉलर नहीं या दस बीस हजार डॉलर भी नहीं, लाखों डॉलर में जनरेट होता है, वो इस प्रेक प्रोसेस का इस्तेमाल करते हैं। इसको अचीव करना सिखाता हूं, इसको वन बाय वन स्टेप सिखाता हूं कि इसको करना कैसे होता है। पिक, सबसे पहले पिक मतलब होता है कि आप अपने ऑडियंस को यहां पर पिक करते हो कि किस ऑडियंस के लिए आपको Affiliate Marketing करना है। देखो इस दुनिया में जब भी आप कोई भी एक दुकान ओपन करते हो, फॉर एग्जांपल शॉप, शोरूम, या फिर आप you know कोई भी फैक्ट्री वगैरह कुछ भी लगाते हो, सबसे पहले माइंड में क्या रहता है कि आपको बेचना क्या है, किसको है, ये दो चीज सबसे पहले आप माइंड में रखते हो, तो उसी को ही आप यहां पर पिक कर रहे हो। बेचना क्या है उसके लिए तो हमारे पास दुनिया जहां के प्रोडक्ट्स अवेलेबल है। आप बताओ कि कौन सी कंपनी का प्रोडक्ट चाहिए, एज एन Affiliate Marketing में आपको मिल जाएगा। मैं बताऊंगा कि कहां पर जाना है और आपको मिल जाएगा। ऑलमोस्ट इस दुनिया की हर बड़ी कंपनी अपना एफिलिएट करवाती है, तो प्रोडक्ट की तो टेंशन नहीं है, बेचना क्या है उसकी टेंशन नहीं है, वो तो आपके लिए पास अवेलेबल है। लेकिन बेचना किसको है वो है पिक, कि ऑडियंस को पिक करना। सबसे पहले आप ये डिसाइड कर लो कि ऑडियंस कौन होगी। एग्जांपल के तौर पे मैं आपको बताता हूँ, अगर मैं एक दुकानदार होता और मैं बैंगल्स बेचता, बैंगल्स मतलब चलो मैं आपको और ब्रॉड टर्म में बताता हूँ कि मुझे लेडीज के सामान बेचने हैं, लिपस्टिक, बैंगल, आईलाइनर, ये बेचना है। तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले पिक करूँगा ऑडियंस। ऑडियंस कौन होगी यहाँ पर? कोर्स लेडीज होंगी ना, गर्ल्स होंगी। अब ये जो गर्ल्स होंगी ये मुझे कहाँ मिलेगी, वहीं पर मुझे दुकान डालना चाहिए। अब अगर मैं किसी ऐसे जगह पे ओपन कर दूँ अपना लेडीज का शॉप जहाँ पर लेडीज आसपास दूर दूर तक नहीं है, तो क्या मेरा सामान बिकेगा? नहीं बिकेगा। तो यहाँ पर मैंने किया क्या, मैंने ऑडियंस पिक किया लेडीज। अब जैसे ही मैंने लेडीज को एज अ ऑडियंस पिक कर लिया तो गाइज मेरा प्रेक का फर्स्ट स्टेप जो है वो कंप्लीट हो गया है कि मैंने पता लगा लिया कि मेरा ऑडियंस कौन है। जैसे मेरा ऑडियंस डिफाइन हो जाता है कि ये रहा मेरा audience, now let's do one thing, अब इस ऑडियंस को करना है रीच। रीच मतलब उस ऑडियंस तक पहुँचना है, जिसमें अब आपको ये पता करना है कि इस टाइप की ऑडियंस आती कहाँ पर है, दैट इज रीच। कि फॉर एग्जांपल इस मार्केट में लेडीज ज्यादा आती है, या इस पर्टिकुलर फैक्ट्री में लेडीज ज्यादा आती है, या इस पर्टिकुलर you know area में लेडीज ज्यादा आती है, या इस पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट में लेडीज ज्यादा आती है, भैया वहाँ पर जाके शॉप ओपन करो। सेम हैपेंस हियर. यहाँ पर रीच मतलब हम ऑनलाइन के बाशिंदे हैं, मतलब हम ऑनलाइन दुनिया के लोग हैं, तो हमें यहाँ पर रीच का मतलब है ट्रैफिक। हमें उन ऑडियंस से ज्यादा ट्रैफिक चाहिए जो कि हमने यहाँ पर पिक किया था ब्रेक वाले प्रोसेस में, पिक जिसको किया था। अब ये सबसे पहले अगर मैं बात करूँ ऑडियंस, अगर मेरी लेडीज है, ये एग्जांपल की बात कर रहा हूँ, तो इनका ट्रैफिक जनरेट करना इज व्हाट रीच जनरेट करना, प्रेक का स्टेप टू रीच। अब जैसे मान लेते हैं कि मैंने ट्रैफिक जनरेट करना स्टार्ट कर दिया, अब ये मत पूछना, अभी बहुत अर्ली हो जाएगा पूछना कि ट्रैफिक कैसे जनरेट करना, यही तो मेन काम है, यही तो बताओ वगैरह वगैरह। नहीं नहीं, अभी सिर्फ समझ लो, उसके बाद मैं सारी चीजों को डिटेल में बताने वाला हूँ। अब ट्रैफिक जैसे जनरेट हो जाता है, अब द नेक्स्ट चीज जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है विच इज एजुकेट. अब उस ट्रैफिक को एजुकेट करो। प्रेक में ई एजुकेट, किस चीज का एजुकेशन? कि आपका जो भी प्रोडक्ट आपको कन्वर्ट करना है ना, उससे पहले उसको एजुकेट करो कि उस प्रोडक्ट की नीड क्यों है, या किसको किसको होनी चाहिए, या किस लिए होनी चाहिए। ये सारी चीजें ना आप एजुकेट करोगे without telling the name of the product. मतलब अभी तो प्रोडक्ट कहीं से पिक्चर में नहीं है, भूल जाओ Affiliate Marketing में भूल जाओ कि आपका प्रोडक्ट कहीं भी पिक्चर में स्टार्टिंग के तीन स्टेप्स तक आएगा, बिल्कुल नहीं आएगा। अब आप यहाँ पर एजुकेट करोगे with the help of your content marketing. जैसे आपका कंटेंट मार्केटिंग, आपको पता है ये कंटेंट मार्केटिंग क्या बला है गाइस? आज की दुनिया में हर बड़ी से बड़ी कंपनी, हर बड़ी से बड़ी फर्म जो भी बोल लो, अगर प्रोडक्ट सेल कर पा रही है ऑनलाइन तो गाइस वो सिर्फ कंटेंट मार्केटिंग के बदौलत कर पा रही है। इसके अलावा भूल जाओ कि आपका प्रोडक्ट बिक सकता है। एडवर्टीजमेंट का जमाना गया, प्रमोशन का जमाना गया, अब लोग प्रमोशन और एडवर्टीजमेंट के बल पे कोई प्रोडक्ट नहीं बेच पा रहे हैं। अगर आपको प्रोडक्ट सच में बेचना है तो you have to learn the content marketing, क्योंकि कंटेंट मार्केटिंग ही आपके ऑडियंस को एजुकेट करता है किसी पर्टिकुलर प्रोडक्ट में कन्वर्ट होने के लिए। नाउ मैं मान लेता हूँ कि आपको कंटेंट मार्केटिंग मैंने सिखा दिया, अब आप बहुत अच्छे तरीके से अपने ऑडियंस को एजुकेट कर पा रहे हो। बस अब सिर्फ एजुकेट करके अगर छोड़ दोगे तो आपका प्राइमरी गोल जो कि है कन्वर्जन, वो तो यहाँ पर रह गया। वो कैसे करोगे? वो नहीं करोगे तो आपका तो पैसा बनना ही नहीं है यहाँ पर, है ना। तो अब यहाँ पर आपको जो करना है दैट इज कन्वर्जन. अब उसको कन्वर्ट करना है। अब कन्वर्ट करने के लिए इसी कंटेंट मार्केटिंग की बदौलत you will be using CTA, call to action. Guys ये कॉल टू एक्शन वो चीज है जो कि अब फाइनली आपके उस ऑडियंस को जिसको आपने पिक किया था उसको आपका प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर देता है। तो ये है पूरा वो फनल जिस फनल के थ्रू आप अपने ऑडियंस को कन्वर्ट करते हो, and that is known as PREC strategies, P R E C strategy. Am I clear guys? अगर आपको समझ आ गया है then it is amazing, because अब जो आप आगे सीखने वाले हो that will be the practical part, you can say that कि अब मैं आपको धीरे धीरे शार्प कर रहा हूं कि कैसे Affiliate Marketing काम करता है। तो ये मॉडल देख के आपको ये तो समझ आ गया कि भाई अभी तक अगर आप Affiliate Marketing कर रहे थे सिर्फ लिंक को यहां वहां कॉपी पेस्ट करके, तो वो एक्चुअली में Affiliate Marketing था ही नहीं, और इसीलिए आप आज तक कुछ कर नहीं पाए, या तो आप बहुत ज्यादा अर्न नहीं कर पाए, और अगर कर भी लिया है तो वो टेम्पररी था कि एक आध बार हो गया उसके बाद तो आ ही नहीं रहा। लोगों के Affiliate Marketing की इनकम पता है परमानेंट होती है, लाइफ टाइम बल्कि बढ़ती रहती है। अगर मैंने लास्ट मंथ टेन थाउजेंड डॉलर्स किया था तो क्या पता इस बार भी मैं टेन थाउजेंड डॉलर तो करूंगा ही करूंगा, because that is permanent and stagnant, मतलब वो तो रहेगा ही रहेगा। बल्कि क्या पता मेरी स्ट्रैटेजी और अच्छी काम करे या मैं उस पर और उसको ऑप्टिमाइज कर दूं और टेन थाउजेंड का फिफ्टीन थाउजेंड कर लूं, ट्वेंटी थाउजेंड कर दूं। और कभी कभार तो हो सकता है ये सेल्स वगैरह आ रही हो या फिर फेस्टिवल सीजन में तो क्या पता वो फिफ्टी फिफ्टी थाउजेंड डॉलर्स या वन लाख डॉलर्स तक के भी मतलब प्रोडक्ट जो है वो बिक जाते हैं, मतलब आपका कन्वर्जन आना शुरू हो जाता है, तो आपके तो बल्ले बल्ले हो जाते हैं। गाइस कभी भी आप ये Affiliate Marketing के जितने भी इवेंट्स होते हैं, खासकर ये जो बैंकॉक वगैरह में होता है, दुबई वगैरह में होता है, इसको अटेंड करना अभी तो नहीं कर पाओगे मुझे पता है, क्योंकि उसका जो टिकट वैल्यू है सिर्फ उसमें एंट्री करने के लिए उस समिट में थाउजेंड डॉलर्स का होता है, और प्लस जाना आना तो बहुत दूर की बात है। लेकिन वहां पर जो आता है ना वो खिलाड़ी एफिलिएट मार्केटर्स होते हैं, और वो इन लेवल को क्रॉस कर चुके होते हैं और एक एक लाख डॉलर, दो दो लाख डॉलर महीने का Affiliate Marketing से अर्न करते हैं with the help of this PREC, है ना। क्लैरिटी आ गई कि एक्चुअली में Affiliate Marketing किस लेवल का गेम होता है और किस लेवल तक आप पहुंच सकते हो। तो ये सारी चीजें हैं जिसको आपको करनी होती है, ना कि आप जो सोच रहे थे अभी तक वो होता है। चलो अब जल्दी से बात करते हैं कि प्रेक के अंदर जो ये पी है, पिक, ऑडियंस को पिक कैसे करना होता है, मैं जल्दी से आपको यहां पर समझा देता हूं। Let's pick the audience. Guys सबसे पहले आपको ये डिसाइड करना है कि आपका ऑडियंस कौन है as per the PREC model. अब ऑडियंस कौन होता है गाइस? ऑडियंस वो होता है जो कि आपके प्रोडक्ट को कंज्यूम कर सकता है या फिर उसको बाय कर सकता है। तो अब मैं क्या करूंगा, let's suppose अगर एग्जांपल के तौर पे मान लूं एक हेडफोन है, और ये हेडफोन जो है या तो वो बाय करेगा या वो कंज्यूम करेगा। कंज्यूम मतलब वो यूज करेगा ना, कंज्यूमर जो होता है एंड कंज्यूमर। तो हेडफोन्स का मुझे Affiliate Marketing करना है, ये है मेरा एफिलिएट प्रोडक्ट, ये मैं मान लेता हूं। हालांकि मुझे कभी भी अपना प्रोडक्ट जो है वो इनिशियल लेवल पे डिसाइड नहीं करना होता कि मेरा प्रोडक्ट क्या होगा। सबसे पहले मुझे एक जॉनर डिसाइड करना होता है कि मैं किस टाइप की ऑडियंस को टारगेट कर सकता हूं। तो ऑडियंस का एक जॉनर होता है गाइस, जिसे हम कहते हैं निच, एक लेवल पे कि मैं किस निच पे जाऊं या किस टाइप के ऑडियंस को टारगेट करूं। तो यहां पर जॉनर को टारगेट करना होता है ऑडियंस के पॉइंट ऑफ व्यू में अगर मैं बात करूं तो यहां पर ऑडियंस कौन होगी गाइस, जो कि इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम पे इंटरेस्ट रखती है, इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर आप कह सकते हो गैजेट्स, इन पे इंटरेस्ट रखती है। अब आपको पता सिंपल क्या करना है, इनको टारगेट करना है जो इलेक्ट्रॉनिक्स या गैजेट्स से लिंक्ड है या फिर इनको बाय करते हैं या यूज करते हैं। तो ये आपकी ऑडियंस का जॉनर हो जाता है। तो पिक कर लिया कि मैं किन को टारगेट करूंगा जो इलेक्ट्रॉनिक्स और गैजेट्स के लिए थोड़ा इंक्लाइंड है। That is what your audience is. Now अब अगर मैं और भी डिटेल में जाऊं तो आपको टूल्स चाहिए होते हैं, जो टूल्स आपको ये बताते हैं कि इनका जो मेजरली लोकेशन, जो इस टाइप के प्रोडक्ट बिकते हैं उसका लोकेशन क्या होता है। अब ये टूल जो है ना, ये कुछ एक्सपेंसिव टूल्स होते हैं, वो आपको इनिशियल डेज में नहीं मिलेंगे। तो इनिशियल डेज में हो सकता है, मैं आपको कहूंगा कि आप एज्यूम कर सकते हो एज पर अपने you know environment को देखते हुए कि किस टाइप के लोग खरीदते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं हेडफोन्स की बात करूं, और हेडफोन्स में भी किस टाइप के हेडफोन्स, क्या वो कान में लगाने वाले हेडफोन, तो वो तो फिर बहुत सस्ते होते हैं। अगर वो वायरलेस हेडफोन चाहिए जो कि सर के ऊपर से जाता है तो वो थोड़े से एक्सपेंसिव होते हैं। और अगर आपको बिल्कुल ही बर्ड्स चाहिए होते हैं जो कान में एकदम छोटे से रहते हैं, वायरलेस रहते हैं, वो तो और एक्सपेंसिव होते हैं। अब मान के चलते हैं गांव में कोई भी वो छोटा बर्ड नहीं लगाता, अगर वो बर्ड पांच हजार से ऊपर का है तो कोई नहीं खरीदना चाहेगा, क्योंकि गांव में अभी भी वो मेंटालिटी नहीं आई है कि महंगे प्रोडक्ट खरीदने होते हैं। तो इस तरीके से हमें लोकेशन पे डिपेंड होना होता है अपने प्रोडक्ट के लिए, अपने प्रोडक्ट की ऑडियंस टारगेट करने के लिए, पिक करने के लिए, और हमें एज ग्रुप पे डिपेंड करना होता है। फाइनली हमें बिहेवियर पे डिपेंड होना होता है कि अगर मुझे ये तीन चीज पता लग गई तो इसका मतलब मेरी ऑडियंस पिक हो गई, मैंने ऑडियंस पिक कर लिया। सबसे पहले पता करो किस लोकेशन के लोगों को टारगेट करना है आपको आपके प्रोडक्ट के लिए, है ना। उसके बाद एज, बिहेवियर, तो ये आएगा ही आएगा। अब मान लेते हैं मेरा जो लोकेशन है वो टीयर वन सिटीज है, टीयर वन सिटीज में मुझे बेचना है। हालांकि आप गांव वगैरह में भी सेल कर सकते हो अगर इंटरनेट की अवेलेबिलिटी वहां पर है, लेकिन मान लेते हैं टीयर वन सिटीज है। और टीयर वन सिटीज कौन सी होती है इंडिया के केस में अगर बोलूं तो दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता, अहमदाबाद, चंडीगढ़, ये सब टीयर वन सिटीज में आ जाती है। लेकिन अगर मैं बात करूं बाहर की, यूनाइटेड स्टेट्स की, तो वो तो कंट्री ही टीयर वन की कंट्री है, मतलब वहां पर तो आप मान के चलो पूरी की पूरी कंट्री ही टीयर वन कंट्रीज है, तो वहां पर तो आपको कोई भी इशू नहीं आएगा। तो आप वहां पर डिसाइड कर सकते हो कि आप पूरे यूएस को टारगेट करोगे। बट इंडिया के केस में क्या होगा कि आपको पर्टिकुलर कुछ सिटीज को टारगेट करना है। अगर आपका प्रोडक्ट जो है वो कुछ ऐसा प्रोडक्ट है जो कि सिर्फ और सिर्फ you know जो हाई कैपेसिटी वाले लोग होते हैं, जिनके पास हाई बाइंग कैपेसिटी होती है, वही बाय कर सकते हैं, तब आप उन पर्टिकुलर सिटीज को टारगेट करोगे। Is that clear? तो यहाँ पर टीयर वन सिटीज को टारगेट करो। उसके बाद आप देखो कि आपका कौन से एज ग्रुप के लोग आपको ले रहे हैं। अब फॉर एग्जाम्पल 45 प्लस जो होते हैं वो मुझे नहीं लग रहा कि हेडफोन्स खरीदेंगे। हेडफोन्स कौन से होते हैं? वो बड़े बड़े जो सर के ऊपर लगते हैं, बर्ड्स नहीं कह रहा हूं मैं, ईयर या एयरपॉड्स नहीं कह रहा हूं, वो बड़े बड़े जो हेडफोन्स होते हैं वो बात कर रहा हूं। अब 45 प्लस के लोग जो है वो लगा के ऐसे घूमते नहीं है। ये कूल दिखने के लिए जो है खासकर 18 प्लस की जनता और ज्यादा से ज्यादा जिनकी मैक्सिमम एज 30 हो जाएगी वो खरीदते हैं। तो आपको आपका एज ग्रुप भी मिल गया। बिहेवियर कौन है? बिहेवियर बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं, जो कि म्यूजिक सुनते हैं खासकर उनके लिए, लिसनिंग म्यूजिक जिनका बिहेवियर है उनके लिए सबसे हॉट टारगेट होता है, मतलब उन ऑडियंस को टारगेट करने का सबसे हॉट तरीका है कि अगर आपको हेडफोन सेल करना है तो ये सबसे हॉट टारगेटिंग हुई आपके बिहेवियर के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो ये तीन चीज जैसे ही मिल जाती है गाइस, आपका प्रेक में से पी जो है वो कंप्लीट हो जाता है। सो फार सो क्लियर। तो जैसे ही आपको मिल गया कि हाँ भैया ये रहा एज ग्रुप और ये रहा मेरा लोकेशन और ये रहा बिहेवियर, तो कहानी आपको समझ आ गई। तो अब मैं इसको थोड़ा सा फेयर में लिखता हूं, जैसे कि मेरा ऑडियंस कौन बन गया, let's suppose tier one cities और एज ग्रुप हो गया 18 से 30 और जिनका बिहेवियर है म्यूजिक लिसनिंग। ये मुझे ऑडियंस मिल गया, that is my P. P मेरा कंप्लीट हो गया। अब चलते हैं रीच पे। प्रेक में आर इज अ रीच। अब इन पे रीच ट्रैफिक कैसे जनरेट करना है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, समझ लो गाइस, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अब मुझे बताओ टीयर वन सिटीज को टारगेट तो चलो आप करोगे, लेकिन अब आपको यह देखना है कि 18 से 30 के एज के लोगों को टारगेट करना है, वो भी म्यूजिक लिसनर। तो आप क्या करोगे गाइस, आप ट्रैफिक जनरेट कहां से करोगे? सबसे जो इस दुनिया का बेसिक तरीका है ट्रैफिक जनरेट करने का, दैट इज एसईओ, कि आप अपना एक वेबसाइट लो, ब्लॉग लिखना स्टार्ट कर दो। बट आज के डेट में अगर मैं बात करूं तो एसईओ से भी ऊपर एक ऐसा तरीका आ गया जिसमें आप आराम से अपने ऑडियंस को टारगेट कर सकते हो with the help of social media, and that too इस पर्टिकुलर ग्रुप को अगर आपको टारगेट करना है, जो कि जिसमें ये तीनों चीज आती है, that is INSTAGRAM guys. I am telling you Insta is one of the best suited traffic जो आप जनरेट कर सकते हो या फिर रीच कर सकते हो फॉर टीयर वन सिटीज, क्योंकि मैक्सिमम टीयर वन सिटीज जो है वो इंस्टा पे है ही है। दिल्ली, मुंबई, चंडीगढ़, चेन्नई, कोलकाता के लोग टीयर INSTAGRAM पे है, और ये एज ग्रुप भी INSTAGRAM के लिए सबसे बेस्ट एज ग्रुप है जो कि लोग जाते जाते हैं। और plus INSTAGRAM is all about, आज के डेट में तो रील हो गया, तो म्यूजिक लिसनिंग मतलब म्यूजिक सुनने वाले लोग जो है वो खासकर INSTAGRAM पे इस टाइम पे है, क्योंकि INSTAGRAM में रील्स जो बनती है वो म्यूजिक के बेस पे ही बनती है और तभी जाके लोग उसको टारगेट करते हैं। तो यानी guys Insta is the best place to reach your audience. मतलब अब आपके पास एक मीडियम मिल गया है जिससे आप अपने ऑडियंस को रीच करोगे फॉर योर Affiliate Marketing. अब सबसे पहले मैं बता दूं कि आप इंस्टा को टारगेट कैसे करोगे। इंस्टा को टारगेट करने के लिए सबसे पहले एक इंस्टा आप पेज बनाओ। इंस्टा पेज मतलब एक इंस्टा प्रोफाइल बनाओ, उसका कुछ ऐसा नेम सेलेक्ट करो थोड़ा सा कूल, क्योंकि आप जिसको टारगेट कर रहे हो guys they love the coolness, मतलब उनको ना उनका स्वैग होता है कि कूलनेस है तो मजा है, अगर ये ट्रेडिशन है तो मजा नहीं है उनके लिए। आप ऐसी ऑडियंस को टारगेट कर रहे हो हेडफोन्स के लिए खासकर, क्योंकि मैंने आपको बताया कि ऑडियंस आपकी ये है। तो गाइस एक ऐसा कूल नेम डिसाइड करो जो कि बहुत ही मतलब यू नो थोड़ा सा फैंसी लगे, and once the name has been decided as a cool, मतलब कूल नेम डिसाइड हो गया, जल्दी से इंस्टा का पेज बनाओ। अच्छा सा बायो कैसे बनाना है वो सारी चीजें अब मैं बहुत डीप में जाके नहीं बता सकता यहाँ पर। आप अच्छा सा बायो बनाओ, बायो में आप ChatGPT का सहारा लो। ChatGPT is something जो कि आज के डेट में आपको हर चीज करके दे रहा है गाइस, हर चीज आपको ये तक बता देगा कि आप किस टाइप की ऑडियंस को टारगेट कर रहे हो, तो उसकी लैंग्वेज क्या होनी चाहिए, मतलब उसको हे बड़ी, हे ब्रो इस तरीके से बात करना है, या hello guys how are you, ये मतलब आपको ChatGPT हर चीज में हेल्प कर रहा है। मैं बिना ChatGPT का आज डेट में रह नहीं पा रहा हूं। इनफैक्ट मैं अपनी पूरी टीम को ChatGPT उसको मैंने अपनी टीम को सिखा दिया है कि भैया ChatGPT आपका काम 90% तक हेल्प सपोर्ट कर देगा, मतलब आपका रिड्यूस कर देगा वर्कलोड। तो मैंने अपनी टीम को भी सिखा दिया और मुझे तो आती है, मैं तो उस पर डिपेंड हो गया हूं। बल्कि अब तो मैं दुनिया को बता रहा हूं कि ChatGPT से अपना वर्कलोड कम कर लो, वरना आपको सारी मेहनत खुद करनी पड़ेगी। जहां पर आपको एक एआई असिस्टेंट मिल रहा है, मतलब एक असिस्टेंट जो कि 24 घंटे आपके लिए काम करने के लिए रेडी है। बस आपको सिर्फ बताना आना चाहिए एआई को कि कैसे उसको रिजल्ट देना है, कैसे काम करना है। अगर ये आ गया और उसे Prompt Engineering के थ्रू करा जा सकता है, तो आप समझ लो कि इस दुनिया में आपके लिए हवाई जहाज कैसे उड़ाना है ना, ये भी आपको ChatGPT बना के दे देगा, मतलब आपको सिखा देगा कि ChatGPT कि आप हवाई जहाज ऐसे उड़ा सकते हो, पहले आप कॉकपिट पे बैठो, ये दबाओ, वो दबाओ, वगैरह वगैरह। तो अगर आपको करना है तो गाइस मैंने Prompt Engineering का एक कोर्स लॉन्च किया है, उसमें इतनी Effective लेसन है जो कि मैंने अपनी लाइफ में कर करके सीखा है, प्रैक्टिकल, किसी से पढ़ के या किसी कोर्स लेके दोबारा आपको सिखा रहा हूं ऐसा नहीं है, मैंने खुद करा है तब जाके मैंने उसमें प्रैक्टिकल लेसन दिए हैं।
ऐसे ऐसे उसमें मैंने एप्लीकेशंस दिए हैं जो कि मैंने खुद करके दिखाया आपको कि देखो चैट जीपीटी से मैं ये करवाता हूं तो ऐसे रिस्पॉन्स आ रहा है, ये चीजें इस्तेमाल करता हूं उसके प्रॉम्प्ट के अंदर, तब जाके वो इस टाइप का मुझे आंसर दे रहा है जो कि एकदम एक्यूरेट है, जो आपकी लाइफ में हर जगह यूज हो सकता है। तो उसके ऊपर मैंने कोर्स निकाला है, सिर्फ Prompt Engineering होगा। आप ये मत समझना कि उससे मैं दूसरे एआई के टूल भी आपको इस्तेमाल करके दिखा रहा हूं कि वीडियो कैसे बन रहे हैं, म्यूजिक कैसे बन रहे हैं। नहीं नहीं नहीं, सिर्फ प्रॉम्प्ट कैसे इस्तेमाल करना है, प्रॉम्प्ट के बारे में मैंने आपको वहां पर बताया है। अगर आपको करना है, डिस्काउंटेड प्राइस में मैंने इस कोर्स को लॉन्च किया है फिलहाल के लिए, जब मर्जी बढ़ सकता है, जब ऐसा लगे कि यार डिमांड बढ़ गई है तो भैया अब प्राइस बढ़ा दो, तो वो हो सकता है। तो इसलिए जल्दी से आप डिस्क्रिप्शन में लिंक पे क्लिक करके आप उसको अभी के अभी एनरोल कर सकते हो। करना सीख लो, क्योंकि आने वाले टाइम में हर कोई चैट जीपीटी में ही अपना वर्कलोड जो है देने वाला है। और तब अगर आप पीछे रह गए या फिर आपको नहीं आता है तो आपसे कोई काम ना करवाएगा, ना आपसे कोई जुड़ना चाहेगा किसी काम के लिए। तो इसीलिए वक्त की नजाकत को समझो और वक्त को राइड करना सीखो। चलो अब जल्दी से आपने जैसे ही बायो वगैरह लिखवा लिया इंस्टा से ना, उसको एंटर कर दो। अब आपका पेज रेडी है, क्योंकि आपका जो रीच है वो करने के लिए आप रेडी हो। अब रीच के लिए प्लेटफॉर्म रेडी है, अभी तक आपका रीच हुआ नहीं है। अब आप क्या करोगे गाइस, सिंपल, अब आप आर बनाओगे with the help of content marketing. Yes, content marketing जो कि आपके ई को सपोर्ट करेगा। Now what do mean by E? Educate. Reach भी आपकी कंटेंट मार्केटिंग की हेल्प से होगी और कंटेंट मार्केटिंग से लोग एजुकेट भी होंगे, और इस तरीके से आप अपने ऑडियंस को बाद में जाके कन्वर्ट कर सकते हो। कंटेंट मार्केटिंग में क्या होता है गाइस, अब कंटेंट मार्केटिंग की ध्यान से इसकी वैल्यू को समझो। अगर आप समझ गए तो इस दुनिया का सबसे बड़ा रोल निभाने के लिए रेडी हो आप हमारे डिजिटल मार्केटिंग इंडस्ट्री के अंदर। कंटेंट मार्केटिंग इज व्हाट, जब आप अपने ऑडियंस को किसी चीज को लाइव करके दिखा के समझा रहे हो तो उसे कंटेंट मार्केटिंग कहते हैं। एग्जांपल के तौर पे कि आपका पेज किस चीज पे है, हेडफोन्स पे है। मान के चलते हैं कि हेडफोन्स का आपको Affiliate Marketing करना है ना, तो आप हेडफोन्स के लिए कंटेंट बनाओगे तो इसका मतलब ये नहीं कि आप हेडफोन के फीचर्स बता रहे हो, ना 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 ना, आप हेडफोन से रिलेटेड ऐसे ऐसे एजुकेशन प्रोवाइड कर सकते हो जो कि बहुत कूल हो, ना कि बोरिंग हो। जैसे फॉर एग्जांपल हेडफोन से बेस्ट आवाज कैसे निकाले, उसकी सेटिंग्स क्या हो सकती है, तो best settings for headphones, headphone के यूज केसेस क्या क्या हो सकते हैं आप वो बता सकते हो। अब अगर मार्केट में कोई लेटेस्ट हेडफोन्स भी आ रहा है, क्या पता आप उसके फीचर्स भी दिखा सकते हो कि देखो इसमें ये हिडन फीचर्स है जो कि आपको पता नहीं थे। तो इस तरीके से आप कंटेंट की मार्केटिंग कर रहे हो, ना कि उस हेडफोन की मार्केटिंग कर रहे हो। आप कंटेंट बनाओ और उस कंटेंट की मार्केटिंग से देखना लोग एजुकेट होना शुरू हो जाएंगे और धीरे धीरे आपके हेडफोन्स के लिए वो कन्वर्ट होना शुरू हो जाएंगे। जब आप अपने कंटेंट मार्केटिंग में आपके कंटेंट के अंदर अच्छा खासा आप वैल्यू प्रोवाइड कर रहे हो, ये सारी चीजें प्रोवाइड करके जब आप वैल्यू प्रोवाइड कर रहे हो तो आपके ऑडियंस के मन में आपके लिए ट्रस्ट बन रहा है यार he is one of the best you know page and INSTAGRAM जो कि हेडफोन्स से रिलेटेड बहुत सारा कंटेंट बनाता है। मतलब नाउ ट्रस्ट वाली फीलिंग आ गई, एक ना कनेक्शन बैठ गया आपका और मेरा। नाउ जैसे ही वो कनेक्शन बैठ जाता है गाइस, अब आता है प्रेक में C, last step of this process which is call to action. यहां पर आप बोल देते हो want to buy click here for Amazon, मतलब अगर आपको बाय करना है तो यहां पर क्लिक करो, आप सीधा अमेज़न पे पहुंच जाओगे। अब वो कन्विंस होता है आपसे, आपके कंटेंट मार्केटिंग से, क्यों? क्योंकि आपने उसको सारी चीजें बता दी उस पर्टिकुलर हेडफोन से रिलेटेड कि अगर आप जिम करते हो तो ये वाला हेडफोन बेस्ट है, अगर आप स्विमिंग करते हो तो ये वाला हेडफोन बेस्ट है, अगर आप डांस सीखते हो तो ये वाला हेडफोन बेस्ट है। आपने उसको कंटेंट मार्केटिंग से पूरी तरीके से कन्विंस कर रखा है। अब उसे खरीदना है, जब उसे खरीदना है तो अब वो स्पेशली नहीं आएगा अमेज़न पे उसे खरीदने, तो वो आपसे कन्वीनियंस चाहेगा कि यार आप ही बता देते कि कौन सा जो हेडफोन है वो मेरे लिए बेस्ट रहेगा। आपने बता दिया कि हाँ वांट टू बाय दिस, ये वाला लिंक क्लिक करो। तो जैसे आपने लिंक दिया और उसको इस बटन के साथ लिख दिया क्लिक here from Amazon, तो गाइस इसका मतलब क्या हो गया, उसके लिए कन्वीनियंस आ गया। वो कन्वीनियंस क्या है कि उसको अलग से जाके सर्च नहीं करना पड़ा अमेज़न पे, अमेज़न का लिंक ही आपने उसको दे दिया एंड वो उसके लिए कन्वीनियंट काउंट हुआ। उसने क्लिक किया आपके उस लिंक पे, अमेज़न पे वो चला ही गया क्योंकि उसको खरीदना अमेज़न से ही था। गाइस वहां से उसने उसको बाय कर लिया एंड जैसे उसने उसको बाय कर लिया गाइस आपका Affiliate Marketing का वो फनल वहां पर कंप्लीट हो जाता है। और इस तरीके से गाइस इस दुनिया में Affiliate Marketing को अंजाम दिया जाता है। ये क्रैश कोर्स था पूरे Affiliate Marketing जर्नी का, जो कि मैंने आपको बहुत ही संक्षिप्त में क्लैरिटी के साथ एकदम क्लियर करके समझाया है। अब इसको करने के लिए जो प्रैक्टिकल स्टेप्स होते हैं वो बहुत ज्यादा डेप्थ में होते हैं, जो कि एक ही वीडियो में देके बोर कर देना आपको या सिर्फ एक ही चैप्टर में सारा समझा देना, इट इज नॉट पॉसिबल. तो इसलिए मैं क्या करूंगा, मैं धीरे धीरे चैप्टर्स लाऊंगा इस पर्टिकुलर कोर्स के ऊपर, इसी चैनल पे धीरे धीरे लाऊंगा, एकदम से भी नहीं लाऊंगा। बीच में और भी मेरे कमिटमेंट्स होंगे, बहुत सारे और भी चीजें होंगी जो कि मैं अपनी लाइफ में करता रहता हूं इसी चैनल पे या मेरे टीम्स के साथ मिलकर वगैरह वगैरह। तो आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा और आपसे वो वीडियोस छूट ना जाए, इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर क्लिक करना ताकि आपके पास नोटिफिकेशन जाता रहे और आपको समझ में आ जाए कि जब भी मैं इस टाइप की वीडियो को अपलोड करूं जो कि आपसे रिलेटेड हो तो आपको नोटिफिकेशन पहुंच जाए। वो यूट्यूब का एल्गोरिथम है, वो अपने आप वो समझ लेगा। तो गाइज ये था मेरा क्रैश कोर्स जो कि मुझे as a theory, as a strategy way में समझाना था कि Affiliate Marketing काम कैसे करता है। आशा करता हूं कि आज का वीडियो बहुत वैल्यूएबल था, क्योंकि मैंने आज अपना जो रियल जो एक तरीका है Affiliate Marketing करने का, जो कि इस दुनिया में हर कोई बड़ा एफिलिएट मार्केटर जो सक्सेसफुल है वो इसी तरीके से करता है और ये ही एक तरीका लेजिटिमेट है, Genuine है। इसके अलावा बाकी सारे तरीके जो है वो एक नॉन लेजिटिमेट तरीका है, मतलब हाँ लोग कर लेते हैं, अकाउंट सस्पेंड करवा बैठते हैं, फिर बोलते हैं कि Affiliate Marketing काम नहीं करता वगैरह वगैरह, ये सारी चीजें हो सकती है। लेकिन मैं कहूंगा कि आप Affiliate Marketing को इस तरीके से करो। बाकी चैनल पे आप बने रहो, ये रिक्वेस्ट करूंगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गाइस यूं ही मुस्कुराते रहिए और दिमाग मेरे साथ मिलकर ठनकाते रहिए। Bye guys.